हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर PS Tiwari, आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे होम्योपैथी दवा के विषय में जिसका नाम है staphysagria। इसको जो है किस बीमारी में और किस पोटेंसी में और किस ड्यूरेशन में यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो देखने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।
staphysagria जो होम्योपैथिक बहुत अच्छी दवाई है, ये हनीमन, डॉक्टर हनीमन की प्रूविंग की हुई दवाई है। तो इसका पहला सिम्टम है कि इसका जो पेशेंट रहता है बहुत बदतमीज होता है जो है, और किसी के बात नहीं सुनता, बात बात में गुस्सा करता है जो है, तोड़ फोड़ करने लगेगा। तो ऐसा मेंटल सिम्टम है, गुस्सा बहुत जाता है इसके पेशेंट को और बदतमीज होता है। ऐसे पेशेंट को staphysagria 30 पावर की जो है सुबह शाम कुछ दिन लगातार दीजिए तो पेशेंट का गुस्सा कम हो जाएगा, वो नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है पेट पर जो है खाने पीने के बाद में पेट में दर्द होता है, असह्य भूख, माने भूख जो है आपका स्टमक जो खाना से पूरा भरा है फिर भी भूख लगती है। तो ऐसे बहुत से पेशेंट सामने आते हैं जिनको जो है ऐसा प्रॉब्लम होता है कि खाना खा लिए हैं उसके बाद भी जो फिर भी भूख लगती है। किसी भी बीमारी में ऐसा सिम्टम रहे कि खाने के बाद भी भूख लगती है और खाने के बाद पेट में दर्द होने लगता है, तो ऐसे पेशेंट को staphysagria 30 4 बूंद सुबह शाम लगातार कुछ दिन ले लीजिए, प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है आइज पर जो स्टाई जिसको बोलते हैं, बिलनी बोलते हैं, आंखों के ऊपरी पलक पर अगर बिलनी स्टाई बार बार निकलती है तो पहली बात है कि अगर बिलनी निकल गई है तो आप staphysagria 30 4 बूंद सुबह शाम कुछ दिन तक ले लीजिए, अगर जो आपका बिलनी ठीक हो जाएगा, स्टाई आपका ठीक हो जाएगा। और उसके बाद जो है अगर ये प्रॉब्लम आपको बार बार हो रही है, बार बार आंखों में बिलनी आपको हो रही है, staphysagria 200 4 बूंद करके हफ्ता में एक बार कुछ हफ्ते ले लीजिए, आपको जो रिकरिंग स्टाई जो बार बार हो रही है ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों, उसका जो है यूरिन सिस्टम पर पेशाब पर जो बहुत यूनिक सिम्टम है। होम्योपैथिक में staphysagria एक ऐसी दवाई है जिसमें जो है पेशाब के समय तो जलन नहीं होता है, जैसे कैंथरिस में है, सरसापेडला में है, बहुत सारी दवाइयाँ में, लेकिन staphysagria होम्योपैथिक में ऐसी दवाई है कि आपको पेशाब करने के टाइम जलन नहीं रहेगी। अगर दूसरे कोई भी समय में पेशाब में बर्निंग हो रही है तो आप जो staphysagria 30 4-4 बूंद सुबह शाम कुछ दिन ले लीजिए, आपकी बर्निंग जो है तो आपका ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है staphysagria का पेशेंट जो बहुत गुस्सा होता है, जो है थोड़ी बात में जो है चिड़चिड़ा होता है, गुस्सा होता है। और उसके अलावा एक और सिम्टम है कि थोड़ा सा टेंशन लेगा तो थोड़े टेंशन को वो जो है अधिक टेंशन होता है, थोड़ा टेंशन होगा तो वो लगता है उसको जो है बहुत बड़ा टेंशन हो गया है, तो थोड़े टेंशन से ही जो है पेशेंट जो है अधिक टेंशन ले लेता है। तो ये सब इसका मेंटल सिम्टम है। ऐसे मेंटल सिम्टम है जो है staphysagria 30 4 बूंद सुबह शाम लगातार कुछ दिन देने से पेशेंट का जो गुस्सा कम हो जाएगा, टेंशन कम हो जाएगा और पेशेंट को आराम मिलेगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है, बहुत ही यूनिक सिम्टम है सेक्सुअल प्रॉब्लम पर। इसमें जो है पेशेंट के मन में क्या रहता है, हमेशा सेक्सुअल थॉट आता है, उसको दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है, उसको मन ही मन में जो हमेशा सेक्सुअल थॉट सोचता है, किसी से कहता तो नहीं है क्योंकि कहने में शर्म लगती है, उसको भीतर ही भीतर जो सेक्सुअल थॉट हमेशा आते रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट को staphysagria 200 4-4 बूंद करके हफ्ता में एक बार लगातार कुछ दिन देने से उनकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। जैसे आपको जो है मास्टरबेशन की आदत पड़ गई है तो आप जो बिफोर आना ले लीजिए, हम जब उसका सिम्टम बताएंगे तो बिफोर आने से हैंडलिंग का जो सिस्टम है वो ख़त्म हो जाता है, उसकी आदत छूट जाती है। तो इसी तरह अगर मन में आपके सेक्सुअल थाट बहुत आ रहे हैं तो ऐसे पेशेंट को जो है staphysagria देना चाहिए, सेक्सुअल थाट आना बंद हो जाएगा।
दोस्तों उसका अगला सिम्टम, एक और सिम्टम है सेक्सुअल पर जो है, जो आदमी जो है अपने जवानी के टाइम में बहुत मास्टरबेशन करके अपने पेनिस को कमज़ोर कर दिए हैं, पेनिस की नस को कमज़ोर बना दिए हैं और ऐसी पोजीशन आ गई कि वो अपने आप को इम्पोर्टेंट हो गया लगता है जो है। तो मास्टरबेशन का अगर साइड इफेक्ट होता है, आँख अंदर चली गई, चेहरा एकदम गाल पिचक गया, तो ये सब प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे पेशेंट को staphysagria 30 सुबह शाम लगातार कुछ महीना लेने से उनकी जो है ये प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगी। उसके बाद में फिर आपको 200 पावर की हफ्ता में एक बार लेनी है, ये प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगी। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है बच्चे के दांत पर इसका सिम्टम है। बच्चे के दांत जो है बहुत जल्दी क्षय होते हैं और जल्दी जो है सड़ने लगते हैं। तो ऐसे बच्चों को जो है staphysagria 30 पावर की 2-2 बूंद करके सुबह शाम कुछ दिन लगातार देने से बच्चे की जो प्रॉब्लम है दांत की वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम पेट पर जो है, पेट में ऐसा लगता है जो है स्टमक जो है शिथिल होकर झूल रहा है, ऐसे पेट पकड़ते हैं कि लगता है कोई झूल रहा है, तो आपको चलने के समय लगता है आपको पेट में कोई चीज़ झूल रहा है, वो पेट शिथिल होकर झूल गया है, ऐसा सिम्टम कभी कभी होता है। तो ऐसा सिम्टम मिलता है तो आप staphysagria 30 पावर की सुबह शाम लगातार कुछ दिन ले लीजिए, पेट की आपकी प्रॉब्लम जो है स्टमक जो झूल रहा है, ये फीलिंग होता है, ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है क्रेविंग फॉर टोबैको। इसके पेशेंट को जो है तंबाकू की बहुत खाने की इच्छा होती है, तंबाकू की ज़बरदस्त खाने की इच्छा होती है। तो ऐसे पेशेंट को staphysagria 200 पावर में 4-4 बूंद करके हफ्ता में एक बार देने से उनकी जो है तंबाकू खाने की आदत जो है छूट जाएगी। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है प्रोस्टेट पर। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है हमारी जब बढ़ जाती है थोड़ा एक एज के बाद में तो पेशाब की दिक्कत होने लगती है। तो अगर आपका प्रोस्टेट बढ़ गया है और पेशाब बार बार होता है और पेशाब करने के बाद भी पेशाब बूंद बूंद चूता रहता है, आप जो है staphysagria 30 4-4 बूंद सुबह शाम लगातार कुछ दिन ले लीजिए, आपका पेशाब की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और जो पेशाब ड्रॉप बाई ड्रॉप गिर रहा है ये भी आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम जो है मस्से पर है। तो दोस्तों मस्से पर जो है एक आम आदमी जान गया है कि जो है मस्से की दवाई थूजा है। इसके मस्से जो है फूल गोभी की तरह होते हैं, जैसे आपने फूल गोभी देखा है तो ऐसे जिसको बोलते हैं कॉलीफ्लावर। तो अगर आपके मस्से फूल गोभी की तरह हो गए, शरीर के किसी भी पार्ट में हो गए, तो आप staphysagria 200 4-4 बूंद करके हफ्ता में एक बार लगातार कुछ महीनों तक लगातार लीजिए, आपके फूल गोभी की तरह जो मस्से हैं वो आस्ते आस्ते ठीक हो जाएंगे। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है कमर दर्द। तो ये कमर दर्द के में काम नहीं करती है, ये बैकएक माने पीठ दर्द। अगर आपको पीठ में दर्द हो रहा है और इसका यूनिक सिम्टम क्या है, आपको जो है पीठ के दर्द से उठना पड़ता है। जैसे सल्फर में है कि आपको जो है पैखाना इतना जोर लगेगा कि आपको दौड़ के जाना पड़ेगा। staphysagria में क्या होता है कि पीठ का दर्द जो है ऐसा होता है कि दर्द से आपको उठ जाना पड़ता है। तो ऐसे पेशेंट को जो है staphysagria 200 पावर की हफ्ता में एक बार देने से उनका पीठ का दर्द आस्ते आस्ते ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है नींद पर जो है, दिन में आप जो है उगते रहते हैं, जहाँ बैठे रहेंगे आप वहीं सोए रहेंगे, प्रॉब्लम जो भी हो, आधा सोएंगे आधा जागते रहेंगे, बैठे हैं बैठे बैठे सो रहे हैं और उसके बाद में भी रात में नींद नहीं आती है। तो आप जो है staphysagria 200 4-4 बूंद करके हफ्ता में एक बार करके लीजिए। अगर आपको परेशानी हो तो आप डेली लीजिए 30 पावर में, तो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है यूरिन पर जो है खूब जोर से पेशाब तो लगता है, लेकिन आप पेशाब करने बैठे हैं तो आपका पेशाब जो है बहुत देर बाद निकलता है। तो अगर ऐसा सिम्टम है कि आपको पेशाब जोर से लगा है लेकिन आप पेशाब करने गए हैं, आपको पेशाब जो है नहीं हो रहा है और कोई जलन वलन कुछ नहीं है, तो ऐसे पेशेंट को जो staphysagria 200 सप्ताह में एक बार अगर 4-4 बूंद ले लेंगे तो उनको आराम हो जाएगा। इसका अगला सिम्टम है मच्छर काट देता है अगर आपको, तो आपको सुनकर बड़ा आश्चर्य होगा कि मच्छर काटने की क्या दवाई है, लेकिन दोस्तों दवाई जो है staphysagria दवाई ऐसी है कि जो अगर मच्छर काट लिया है, आपका शरीर फूल गया है, तो उसका साइड इफेक्ट हो जाएगा, वो मच्छर का अंदर जाएंगे तो फिर वो डेंगू पैदा करेंगे, मलेरिया पैदा करेंगे। तो अगर आपको ये फील हो गया है कि मच्छर काट लिया है तो आप staphysagria जो है 200 पावर की जो है सुबह शाम कुछ दिन ले लीजिए, 2-3 दिन ले लीजिए, तो जो मॉस्किटो बाइट किया है उसका जो है साइड इफेक्ट होता है वो साइड इफेक्ट नहीं होगा, खत्म हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है पेट पर जो है पेट में तकलीफ है, जिसको बोलते हैं कोलाइटिस बोलते हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस, चाहे सिंपल हो चाहे प्रॉब्लम वाला हो, इसमें पेट में दर्द होगा, इंडाइजेशन रहेगा पेट में, तो आप staphysagria 200 4 बूंद सप्ताह में एक बार करके लगातार ले लीजिए, 3 महीना ले लीजिए, आपका नॉर्मल हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन आपको दवाई काफ़ी दिन लेनी पड़ेगी। दोस्तों इसका अगला सिम्टम और अंतिम सिम्टम आज का ये है कि ये स्किन पर बहुत अच्छा काम करती है। इसमें आपकी स्किन पर जो है पपड़ी बन जाती है, जिसको बोलते हैं क्रस्ट बोलते हैं, क्रस्ट पपड़ी बन जाती है। ये कभी कभी हेयर पर बन जाती है, कभी कभी कान के अगल बगल बन जाती है, कभी कभी चेहरा बन जाती है। ये स्किन का एक प्रॉब्लम है, उसमें इचिंग होती है और इसका जो है खजूरी का स्थान हमेशा बदलता रहता है, आपको कभी यहाँ पर खजूरी होगी, कभी यहाँ पर खजूरी होगी। तो ऐसे सिम्टम में आप जो है staphysagria 30 पावर की 4 बूंद सुबह शाम कुछ दिन ले लीजिए, आपकी स्किन की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज मैंने आपको staphysagria के बारे में बताया। अगर आपको कोई डाउट हो या आप कंप्लीट ट्रीटमेंट चाहते हैं तो आप हमको व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। कंप्लीट ट्रीटमेंट की पूरी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको कॉल नहीं करना, सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज करना है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 7059613492। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा एक और चैनल इंग्लिश में जिसका नाम है वर्ड ऑफ होम्योपैथी, इसका भी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। इसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।